हे गईज, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप OnePlus 13 में Apps को Lock कैसे कर सकते हैं तो चली, वीडियो स्थार्ट करते हैं गईज, सबसे पहले आपको iPhone की Settings में चले जाना है iPhone की Settings में जाने के बाद, यहाँ पर आपको एक Option दुखेगा Security & Privacy आपको इस पर क्लिक कर देना है, क्लिक करने के बाद गाईज आप नीचे आएंगे, तो यहाँ पर आपको app lock and hide apps देखने को मिल जाएगा, तो अभी हम apps को lock करने वाले हैं, तो आपको app lock पर क्लिक कर देना है, क्लिक करने के बाद गाईज यहाँ पर आपको सारी apps सो जाएंगी और सबसे उपर option देखने को मिलेगा आपको app lock का तो इसको आपको enable कर देना है जैसे ही guys आप इसको enable करेंगे तो यहाँ पर privacy password set करने के लिए बोलेगा यह तो privacy password set करने के लिए guys आपको settings पर click करना है settings पर click करने के बाद guys आपको अपना privacy password यहां पर set कर लेना है तो यहां पर black screen हो गई है security region से तो आपको privacy password यहां पर set कर लेना है एक बार अपना privacy password डालना है फिर यह confirm करने के लिए बोलेगा तो यहां पर आपको confirm में भी वही password डालना है इसके बाद यह security question set करने के लिए बोलेगा तो यहां पर अपना security question set कर लेना है और email भी यहाँ पर add कर लेना है ताकि अगर future में कभी आप privacy password को भूल जाते हैं तो recover करने के काम आएगा तो यहाँ पर email को भी जरूर add कर लेना है तो उसको set करने के बाद guys यहाँ पर यह enable हो जाएगा आपका app log यहाँ पर नीचे आपको सारी apps हो जाएगे जिन apps को भी आप log करना चाहते हैं simply उनको select कर लेना है select करने के बाद guys आपको उपर three dots देखेंगे तो यहाँ पर आपको click करना है और settings पर click कर देना है settings पर click करने के बाद guys यहाँ पर आपको option देखेगा other unlock method अगर guys आप fingerprint और face log भी add करना चाहते हैं तो guys जब भी आप lock apps को unlock करेंगे तो fingerprint या face log से भी कर पाएंगे तो यहाँ से इनको enable कर देना है enable करने के बाद guys उपर एक option देखने को मिलेगा lock app when तो इस पर आपको click करना है click करने के बाद guys exiting the app पर आपको click कर देना है ताकि जब भी आप lock apps से exit करेंगे तो वो दुबारा से lock हो जाएगी और तो इस option को भी आपको जरूर enable कर देना है enable करने के बाद guys आपकी apps lock हो चुकी है अब वो होम स्क्रीन पर आ जाना है और आपने जिन apps को भी lock किया है उनको open करना है जैसे की guys मैंने chrome को किया था जैसे मैं इस पे click करता हूँ तो यह passport मांग रहा है तो यहाँ पर guys मैं अपना passport दे सकता हूँ और मैंने face lock और fingerprint भी लगाया हुआ था तो इनको use करके भी मैं इस app को open कर सकता हूँ तो इस तरह से guys आप 1 प्लस 13 में apps को lock कर पाएंगे तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो please वीडियो को like कर देना दोस्तों के साथ share कर देना और अगर नए हो तो चैनल को subscribe जरू कर देना मैं मिलता आपको next वीडियो में तब तक के लिए keep smiley